Hello everyone, few minute series FMS में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे important personality in news. Modern history का ये टॉपिक है, प्रीलिम्स और मेंस दोनों ही पर्सपेक्टिव से काफी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, सो बातें करते हैं आज जिसके बारे में हम जिस पर्सनैलिटी के बारे में बात करेंगे वो है Aurobindo Ghosh सर। उनका बर्थडे था फिफ्टींथ अगस्त को, बट बर्थडे बहाना है, उसके थ्रू हमें उनके बारे में जानना है और क्वेश्चंस देखना है कि कैसे क्वेश्चंस आए हैं, जिसमें कि सिर्फ उस तरह के जो पीवाईक्यूज हम जो डिस्कस करेंगे उसमें सिर्फ Aurobindo Ghosh सर ही नहीं है, और भी दूसरे पर्सनैलिटीज हैं। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि हमारा इंस्टॉलमेंट जो प्लान है वो अब अवेलेबल है। मान लीजिए आप नहीं होता है फिफ्टीन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड जो है एक बार में नहीं दे पाते हैं, जो भी कोर्स की फ़ी है आप उसको two month, three month, four month और सिक्स मंथ के ईएमआई प्लान के मुताबिक पे कर सकते हैं। ठीक है, so birth anniversary Shri Aurobindo sir का फिफ्टींथ अगस्त काफ़ी इंपॉर्टेंट, मतलब इंडिपेंडेंस डे के दिन इनका बर्थ एनिवर्सरी भी है और ये बहुत प्यारी बात है। But the point here is कि हमें औरबिंदो सर के बारे में जानना है और कि वो इंदु प्रकाश में लिखा करते थे, न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड उनका मतलब होता है ना जो आर्टिकल्स का नाम था, एक्सट्रीमिस्ट थे। फिर ऐसा क्या हो गया कि उन्होंने सब कुछ पॉलिटिक्स छोड़ दिया, स्पिरिचुअलिटी को अपना लिया। उससे पहले वो एक ब्यूरोक्रेट थे, बहुत ही मल्टी नहीं होता फैसेटेड पर्सनैलिटी था, और भी चीज़ें हमें उनके बारे में जानना है। तो सात साल की एज में पापा ने इनको इंग्लैंड भेज दिया। ठीक है, फिर ये आए इंडिया चौदह साल के बाद, फिर ब्यूरोक्रेट बने। देखिए कितना मल्टी फेरस पर्सनैलिटी है। फिर प्रोफेसर बने, उसके बाद आर्टिकल्स लिखना शुरू किया इंदु प्रकाश में, जो उनके दोस्त का जर्नल था उसके बारे में बात करेंगे। और इस पे भी यूपीएससी में पीवाईक्यू आ चुका है, ठीक है ना, तो फोकस कीजिए। वंदे मातरम जर्नल चलाते थे, उस पर भी क्वेश्चन आ चुका है, तो इसीलिए मैं थोड़ा एक्साइटेड हूं, ये टॉपिक अच्छे से करना है। फिर blood and fire approach, French revolution 1789, उसको ये प्रमोट करते थे, एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी थी, पैट्रियाटिक जर्नल वंदे मातरम लिखते थे, क्वेश्चन आ चुका है इस पे। तो ये सारी जो छोटी छोटी मगर मोटी बातें हैं ये आपको ध्यान रखना है। अलीपुर बॉम्ब केस, इसके लिए इंप्रिजन किया गया, इस पे भी क्वेश्चन प्रीलिम्स में आ चुका है, तीन बार अरेस्ट किया गया। यहाँ पे सारे पॉइंट्स आपको देखे जा रहे हैं, बट ना अब हम इसको थोड़ा सा एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि ऐसा क्या हो गया औरबिंदो सर की लाइफ में कि वो पॉलिटिकल अफेयर्स से दूर हटके स्पिरिचुअलिटी की तरफ जाने लगे। और उसमें ये जो वर्ड आप देख रहे हैं ना, सॉलिटरी कंफाइनमेंट, इसका एक बहुत बड़ा रोल है। मतलब आप जब देखोगे इस तरह के सॉलिटरी सेल में, अलीपुर सेल में इनको रखा गया और यहाँ पे लिखा गया है कि यहाँ पे वो प्रिजन रहे, और इस तरह के सेल में ना आपका मतलब होता है ना, यू ट्राई टू और you introspect about life. Aurobindo sir के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, बट बहुत सारे आप बुक्स ऐसे पढ़ेंगे जहां की आप सुनेंगे कि सॉलिटरी सेल में लोगों का दिमाग खराब हो गया, लोग बहुत सारी चीजें, because आप टोटली अकेले हो। I can not explain in words कि सॉलिटरी कंफाइनमेंट के कितने बड़े रिपरकशंस होते हैं, मेंटल, फिजिकल, हर तरीके से। और यहाँ पे वो बातें कर रहे हैं कि ये जो ब्रिटिश गवर्नमेंट का व्रैथ था, इससे एक सिग्निफिकेंट आउटकम हुआ कि उनको भगवान मिल गया। और उन्हें लग रहा था कि ब्रिटिशर्स बार बार उनका पीछा कर रहे हैं, तो वो फ्रेंच कॉलोनी चले गए पुडुचेरी, जिसको भी पुडुचेरी कहते हैं, और वहां उनको मिली मदर मीरा अल्फासा।
ये है मदर, और इन दोनों का मतलब ये जब मीरा अल्फासा से मिले तो एक नया तरह का योगा लेके आए जिसको बोलते हैं इंटीग्रल योगा, ठीक है। और उसमें वो कह रहे थे कि जो अभी हम ह्यूमन है वो मीडियम लेवल ऑफ एडवांसमेंट पे हैं, अगर हम स्पिरिचुअलिटी की बात करें हम और आगे जा सकते हैं और उसमें इंटीग्रल योगा एक बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा, ठीक है। वर्चुअल सिक्लूजन में चले गए, अल्फासा जो मदर थी वो आगे आ गई, उन्होंने फिर श्री औरबिंदो आश्रम जो था वो स्टैब्लिश किया। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है, इंटीग्रल योगा किससे एसोसिएटेड है ये ध्यान रखना है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखना है औरबिंदो सर के बारे में वो ये है कि इनको दो बार, दो बार रादर, मैं भी कभी-कभी स्टैमर करता हूं, माफी चाहूंगा उसके लिए, दो बार इनको नोबेल प्राइज के लिए नॉमिनेट किया गया, सेम कैटेगरी में नहीं, एक बार लिटरेचर के लिए, एक बार पीस प्राइज के लिए। तो ये सारी बातें जो है आपको ध्यान रखना है। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम में बहुत सारे लोग थे, जैसे कि बहुत सारे लोग थे जो चाह रहे थे कि नहीं, इस जो ये जो टाइम है जिसमें कि अभी हिटलर के साथ इन्वॉल्व है ब्रिटिशर्स और वो थोड़ा नहीं होता है उस तरफ इन्वॉल्व हैं, उनका दिमाग उधर है, तो उसका फायदा उठाते हैं और इंडिपेंडेंस के लिए लड़ते हैं। और ऐसी थिंकिंग बहुत सारे नेशनलिस्ट लीडर्स की थी, including Subhash Chandra Bose. But Aurobindo sir ने कहा कि नहीं, हिटलर को हराना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। याद ये रखिएगा, कभी-कभी आ जाता है ना पर्सनैलिटीज में, कभी-कभी तो ये ऐसे क्वेश्चंस आए हैं यूपीएससी में कि उन्होंने कुछ पॉइंट्स दे दिए और आपसे पूछा कि पर्सनैलिटी कौन है, पहले आता था, आगे भी आ सकता है, you have to be ready, ठीक है ना। तो नोबेल प्राइज लिटरेचर के लिए 1943 में नॉमिनेट हुए दो बार और 1950 में नोबेल पीस प्राइज के लिए नॉमिनेट हुए। किताबें Vande Mataram, future evolution of man, यही किताबें नहीं हैं, बहुत सारी और किताबें हैं, बट मैं कुछ नाम नहीं बता सकता हूं because मेरे को आगे पीवाईक्यूज करवाना है। 5 दिसंबर 1950 को पुडुचेरी में इनकी डेथ हो गई और one of the first leaders थे जिन्होंने पूर्ण स्वराज के बारे में बातें की और आवाज उठाई। तो ये ना कुछ बातें हैं, छोटी-छोटी मगर मोटी बातें। अब हम पीवाईक्यूज पे आते हैं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको आपको ध्यान रखना है। पीवाईक्यू से पता चलता है कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछती है यूपीएससी। देखें कितना लंबा पॉज लिया मैंने। तो अब यहाँ पे आप आंसर बताएं क्या है आंसर, और जो लास्ट ऑप्शन अगर आपको दिख नहीं रहा हो तो लास्ट ऑप्शन है A four B one C two D three, ठीक है। तो ये ऑप्शन है लास्ट, और सोचें क्या answer A four B one C two D three, आपके हिसाब से क्या लगता है आपको आंसर क्या है। अब जैसे देखिए, अभी हम बात करें अगर गदर पार्टी के बारे में, स्वराज पार्टी के बारे में, स्वराज पार्टी आपको पता है कि सी आर दास है। गदर पार्टी के बारे में अगर हम बात करें तो वो लाला हरदयाल हैं। तो अगर आपको इतना भी पता है कि मान लीजिए डी थ्री है और सी टू है, तभी आपका आंसर आ जाएगा, नहीं आएगा। डी थ्री सी टू में भी आपके पास दो ऑप्शन रहेंगे, सी और डी। आप क्या करेंगे, अब आपको अभिनव भारत और अनुशीलन समिति, इसमें से कोई ना कोई पता होना चाहिए। तो इसमें आंसर क्या है, बी वन। अनुशीलन समिति जो है वो श्री aurobindo ghosh से एसोसिएटेड है, तो आंसर क्या है, D, A four B one C two D three, ठीक है, अभिनव भारत। और यहाँ पे देखिए अनुशीलन समिति बंगाली में लिखा है, aurobindo ghosh सर बंगाली है, इस तरह से आप चीजों को समझ सकते हैं। गदर पार्टी सेक्युलरिज्म का बहुत प्यारा एग्जाम्पल, सिख समुदाय, आप मुस्लिम समुदाय से देखें, हर तरह के कम्युनिटी से लोग हैं और हिंदू समुदाय से लोग हैं। और ये अगेन एक बहुत प्यारा एग्जाम्पल है सेक्युलरिज्म का। अभिनव भारत, वी डी सावरकर सर। तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगेन ये पीवाईक्यूज हैं, कुछ पीवाईक्यूज मैं आपको दे रहा हूं, बहुत सारे पीवाईक्यूज आए हुए हैं Aurobindo Ghosh सर पे और डिफरेंट पर्सनैलिटीज पे, तो हम आगे भी इस तरह के क्वेश्चंस लाते रहेंगे अगर आप चाहेंगे तो। क्या है आंसर इस क्वेश्चन का? अब जैसे यहाँ पे अगर आपको आनंद मठ पता है कि बंकिम चंद्र चैटर्जी हैं तो बी थ्री हो गया, बी थ्री हो गया मतलब ये दो ऑप्शंस चले गए। उसके बाद आपको first Indian war of independence अगर विनायक दामोदर सावरकर पता है ए फोर, तब भी सॉल्व नहीं हो रहा question. You need to know about C और डी। लाइफ डिवाइन जो है श्री अरबिंदो सर की बुक है, सी टू है, तो मतलब आंसर हो गया ए। अब देखिए लाइफ डिवाइन भी आपको ध्यान रखना है। अभी हम तीन क्वेश्चंस करेंगे पीवाईक्यू और आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपके ना कितने आंसर सही हुए हैं, ठीक है, एकदम ऑनेस्ट रहना है। यहाँ पे उन्होंने बातें की हैं आत्मन ब्राह्मण की, स्पिरिचुअलिटी की, इंडिविजुअल सोल की, ब्राह्मण मतलब परमात्मा के सोल की, इन सारी चीजों के बारे में वो डीप गए हैं, क्योंकि ये जो स्पिरिचुअलिटी है, जो मेडिटेशन है, ये जो आत्मन नहीं होता, आत्मा से परमात्मा का मिलन है, यही चीजें एक्चुअल में दिल को शांति देती है। जब आप थोड़े इवॉल्व हो जाएंगे according to Shri Aurobindo sir life divine, आपको रियलाइज होगा कि यही शाश्वत सत्य है, बाकी सब मोह माया है। सो, Sadhana, Rabindranath Tagore, Veer Savarkar, Indian war of independence, ये नाम याद रखिएगा। Last question, who gave a systematic critique of moderate politics of Indian National Congress in a series of articles entitled New Lamps for Old, और ये अभी हमने डिस्कस करा है। पॉज कर लीजिए, मेरे को आंसर क्या है, Aurobindo Ghosh सर, ठीक है ना, इनको कभी-कभी घोष विद एन ई भी लिखते हैं। तो न्यू लैम्प्स फॉर ओल्ड ये इंदु प्रकाश जर्नल में लिखते थे, उनके जो दोस्त थे वो थे K G Deshpande. New lamps for old articles उन्होंने लिखा in the weekly Indu Prakash, आपको यहां दिखेगा Indu Prakash, new lamps for old. तो ये कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट बातें हैं। और please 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 comment section में बताइए इन तीन पीवाईक्यूज में से कितने पीवाईक्यूज आपके सही हुए, ठीक है। और जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है उसको नोट डाउन कर लीजिएगा कहीं पे मॉडर्न हिस्ट्री में, जहां भी आप नोट्स बना रहे हैं। बैच सिक्स लॉन्च हो चुका है हमारा, बिल्कुल जुड़े उससे, टेन परसेंट ऑफ मिल जाएगा। यूज कोड बैच सिक्स। कोई और भी कोर्स ले रहे हैं तो कोड यूज कर लीजिएगा S H U B H Shubh, capital letters. कोई भी और डाउट हो आपके, आपको यहां दिख रहा होगा नंबर हमारा, उस पर भी कॉल कर सकते हैं। So that's it for this particular few minute series. Please अच्छे से रिवाइज कर लीजिए Aurobindo Ghosh सर को और पीवाईक्यूज को रिवाइज कीजिए और पीवाईक्यूज सॉल्व कीजिए Aurobindo Ghosh सर से रिलेटेड, जिसमें दूसरे पर्सनैलिटीज भी आएंगे, ठीक है। Take care, be blessed, see you soon.